Hello guys, welcome to my neeru ki kitchen. आज मैं लेकर आई हूँ vrat wali recipe. सावन का महीना चल रहा है तो सभी के ही सोमवार के व्रत ज़रूर होंगे, तो आप झटपट मिनटों में बनाएं ये व्रत की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ हाफ के जी आलू, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो यहाँ पे हम आलू लेंगे और आलू को हम बिना छीले ही कट करेंगे। अगर आप चाहें तो इसे छील कर भी आप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ बिना छीले ही यूज़ करूँगी। मुझे इस तरह से बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगती हैं और ये बहुत ही कुरकुरे बनते हैं। इसी तरह से हम दूसरा आलू भी काट लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग साइज छोटा या बड़ा रख सकते हैं। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया और झटपट मिनटों में तैयार हो जाती है। आप अगर आप इसे बनाकर चाय के साथ खाएंगे तो व्रत में आपको बिल्कुल भी ज़्यादा भूख नहीं लगेगी। इसी से आपका पेट भरा भरा लगेगा। तो हमारे जो आलू हैं कटकर तैयार हो चुके हैं। अब हम छो-, एक छोटी कटोरी कुट्टू का आटा लेंगे। यहाँ पे मैं चार टेबलस्पून कुट्टू का आटा यूज़ कर रही हूँ। चार टेबलस्पून कुट्टू का आटा डाल लेंगे। और यहाँ पे दो तीन हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे। अगर आप कम ज़्यादा खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट अनुसार सेंधा नमक, व्रत वाला नमक डाल रही हूँ मैं। और थोड़ी सी यहाँ पे काली मिर्च डालेंगे। मैं यहाँ काली मिर्च ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी हम हरी मिर्चें डाल ज़्यादा डाल चुके हैं। अब यहाँ पे हम हरा कटा हुआ धनिया डालेंगे। अगर आप धनिया ज़्यादा डालेंगे तो हमारी जो आलू की पकौड़ियाँ बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेंगी। और सभी को मिला लेंगे। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। हमें पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, हमें थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालना है और हाथों से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं, अगर आपको लगे कि आटा कम है तो आप इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मुझे थोड़ा सा आटा कम लग रहा है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा दो टेबलस्पून आटा और यूज कर रही हूँ कुट्टू का। और इसी इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारे जो आलू हैं बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एक एक करके आलू की पकौड़ी को तोड़ेंगे और सभी को हम इसी तरह से तोड़कर डाल लेंगे। अब हम इसे अलट पलट करके सेंक लेंगे। इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे हमारी जो पकौड़ी हैं जले नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारी जो कुट्टू की पकौड़ी हैं कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई हैं। बहुत ही झटपट में और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या दस मिनट ही लगे हैं और बहुत ही जल्दी से आसानी से बन गई हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी कुरकुरी और क्रिस्पी बनी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो please like, subscribe, share, follow ज़रूर करना। अगर नहीं भी आई है तब भी आप लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करके बताना और हमारी वीडियो को फुल वॉच करना। Thank you for watching guys.